Hello guys and welcome to my channel lifestyle plus. तो आज मैं आ गई हूँ एक थोड़ा अलग सा रिव्यू वीडियो लेके। इसमें मैं रिव्यू करने वाली हूँ ये जो coconutmilk है, ये वीको ब्रांड का है। तो ये रिसेंटली मैं ऑर्डर की हूँ अमेज़ोन से ही, पर मैं इसका unboxing करके टेस्ट करके बता रही हूँ आप लोगों को। मैं सोची हमेशा बहुत टाइम ऐसा होता है ना कि एडिबल प्रोडक्ट्स का खाली unboxing दिखा के कुछ फ़ायदा नहीं है, तो मैं सोची आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ एक्सपीरियंस कि एग्जैक्टली इसका टेस्ट कैसा है। हाँ, तो पहला, पहले मैं जो दिखाना चाहती हूँ कि ये इस टाइप का एक टेट्रा पैक में आया है और ऐसे बॉटल्ड टाइप का टेट्रा पैक में आया है। और इसका जो फर्स्ट जो ओपन करके ही मैंने नोटिस की इसका जो expiry date and it was well within the period. और इसका जो प्राइस मेंशन है वो वन सिक्सटी रुपीज़ है, लेकिन मैंने लिया है ये वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में। तो ये काफ़ी अच्छा है और इसमें लिखा ही है कि ये वियतनाम से कलेक्ट किया गया है। तो वियतनाम का जो लोगों को पता होगा कि बहुत फेमस है कोकोनट के लिए। तो आज मैं ये coconutmilk से एक बहुत ही इजी एक smoothie बनाना आप लोगों को सिखाना चाहती हूँ, शेयर करना चाहती हूँ। जो, जो लोग वीगन है स्पेशली उन लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छा एक रेसिपी है, smoothie रेसिपी, जो आप लोग सुबह उठ के पी सकते हैं। बहुत ही हेल्दी होता है ये। तो उसके लिए ये smoothie बनाने के लिए हमको चाहिए ये चिया सीड, जो आप लोगों को पता होगा कि ये चिया सीड बहुत ही हेल्प होता है, हेल्पफुल होता है हमारा डाइजेशन के लिए, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए। रिच इन कैल्शियम, आयरन होता है और फाइबर होता है। तो जितना भी आप फाइबर यूज़ करेंगे तो आप लोगों का डाइजेस्टिव सिस्टम इम्प्रूव होगा, जो daily diet dietary fibre requirement आपका पूरा होगा। तो ये देखिए मैं दस जस्ट टेन मिनट्स भिगाई हूँ, भिगाने के बाद ही ये इस टाइप का फूल के एक जेल, जेली फॉर्म में आ गया है। आप ऐसे भी इसको देख सकते हो। तो ये मैं ले ली हूँ two tablespoon of chia seeds. तो अभी मैं uh, इसमें डालूँगी ये coconutmilk, और ये coconutmilk का जो अमाउंट है वो थ्री थर्टी एम एल है। तो three thirty M L coconutmilk में से मैं ऑलमोस्ट इसका हाफ पी चुकी हूँ और ये इसमें आधा था, तो ये आधा मैं इधर डाल दी हूँ। चिया सीड को भिगाने के लिए आप डायरेक्टली coconutmilk का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं तो उसे आपको वाटर डालने का कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं ये डाली क्योंकि आप लोगों को थोड़ा समझाने के लिए, इजी डेमोन्स्ट्रेशन के लिए कि ये चिया सीड बहुत लोगों को नहीं भी पता हो सकता है कि इसीलिए वाटर में सोक करने से किस टाइप का देखने में लगेगा इंस्टेंटली। तो मैं इसीलिए आप लोगों के साथ ये वाटर में पहले से ही भिगा के रखी हूँ। तो देख पा रहे हो ये अभी इस टाइप का बना। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी हनी।
हनी मैं बहुत ही कम यूज़ करूँगी क्योंकि मुझे ज़्यादा चीनी मतलब स्वीटनेस पसंद नहीं है। और जिन लोगों को पसंद है वो लोग और भी honey according to the taste डालेंगे। और कुछ डालूँगी ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स में मैं इधर ये जो कैश्यू नट है, कैश्यू नट्स को छोटा-छोटा हाथ से ही कर लूँगी, ऐसे छोटा-छोटा पीस कर लूँगी और इसमें डाल लूँगी। ये बहुत ही हेल्दी smoothie है। बहुत टाइम क्या होता है कि बच्चे लोग मिल्क पीना नहीं चाहते हैं, काउ जो मिल्क है बोलते हैं कि स्मेल कर रहा है। बहुत सारे बच्चे में मैं देखी हूँ, इनफैक्ट बहुत एडल्ट लोगों का भी मैं देखी हूँ। तो उस केस में आप ये यूज़ कर सकते हो। और इधर मैं ले ली हूँ आमंड्स। तो ये आलमंड को मैं क्या, क्या करूँगी, इसका जो छिलका है ये मैं हटा दूँगी ऐसे, क्योंकि ये छिलका हजम होने में भी प्रॉब्लम होता है और इसका जो न्यूट्रिएंट कंटेंट है आलमंड का वो प्रॉब्लम होता है एब्जॉर्प्शन में, न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन में भी बहुत प्रॉब्लम होता है। तो ये जो आमंड है इसको मैं ऐसे ब्रेक करके इसके ऊपर डाल दूँगी। ये बहुत आसानी से होता है। और आलमंड मेरा ऑलरेडी भिगाया हुआ था, मैं हमेशा रेफ्रिजरेटर में रख देती हूँ दो तीन दिन का भिगा के, क्योंकि हमेशा याद नहीं होता है। और हर रोज़ आप लोग आमंड पी सकते हैं, आमंड, आमंड खा सकते हैं और इस टाइप का smoothie में मिला के भी पी सकते हैं। और एक चीज़ आप लोगों को जो मैं सजेस्ट करना चाहूँगी कि coconut milk is a very healthy option, लेकिन ये हर दिन जो खाना ये सही नहीं होगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा हाई फैट कंटेंट है। तो फैट कंटेंट के वजह से आप लोग नहीं हर दिन मत इसको प्रेफर कीजिए, लेकिन आप लोग कभी-कभी इसको डेजर्ट के हिसाब से ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनेगा ये। तो बन गया आज का coconut smoothie तैयार है। और भी आमंड डाल सकते हो और भी अपने पसंदीदा फ्रूट्स डाल, ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो। इसमें आप जो, जो गुलकंद है वो भी डाल सकते हो, लेकिन मैं गुलकंद इसमें नहीं डाल रही हूँ क्योंकि जो coconutmilk का जो अपना जो स्वाद है वो गुलकंद डालने से चला जाएगा, क्योंकि gulkand is a different like rose petal jam. तो मैं और एक रेसिपी आप लोगों को शेयर करूँगी जिसमें मैं गुलकंद का smoothie आप लोगों को बना के दिखाऊँगी, या फिर गुलकंद लस्सी जो मैं अक्सर पीती हूँ और वो थायराइड पेशेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो ये रेसिपी होपफुली आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और इस टाइप का छोटा-छोटा टाइप का रेसिपी, स्मूदीज़ रेसिपी, फिर पैनकेक रेसिपी देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए। और जो लोग ऑलरेडी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उन लोगों को लॉट ऑफ thanks मेरे चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, मेरे साथ में साथ देने के लिए। और रिव्यू वीडियो भी आता रहेगा और अभी से ऐसा करके छोटा-छोटा हेल्दी रेसिपीज़ में मैं देते रहूँगी आप लोगों को। जैसे कि मैं रिसेंटली ड्राई फ्रूट लड्डू बनाई हूँ तो वो भी आप लोगों के साथ एक दिन शेयर करूँगी ज़रूर। पर प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कि कैसा लगा। फिर मैं, मुझे भी थोड़ा इंस्पिरेशन मिलेगा क्योंकि मैं न्यू यूट्यूबर हूँ। तो आज इधर ही ख़त्म करते हैं फ्रेंड्स, और फिर मिलते हैं और एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।